नमस्ते, आप सबका पुनः हार्दिक स्वागत है। आज मुगल साम्राज्य के ज़माने के कवि की चर्चा करेंगे और उनके कुछ दोहों का आस्वादन करेंगे। कवि हैं वृंद अथवा वृंदावन दास। मुगल सम्राट औरंगज़ेब के यहाँ दरबारी कवि रहे वृंद। हिंदी साहित्य के इतिहास को काल विभाजन की दृष्टि से अगर देखें तो ये रीतिकालीन काव्य का समय था। सेवनटीन्थ सेंचुरी की बात हो रही है। उस ज़माने में क्या था, कवि अक्सर राजाओं के आश्रय में रहते थे और जाहिर है दरबारी कवि की शान शौकत में टिके रहने के लिए आश्रयदाता राजाओं की वीरता की प्रशंसा करते थे कवि। उनकी रानियों का सौंदर्य वर्णन नख शिख करते थे और इस प्रकार काव्य रचना करने की प्रवृत्ति उस समय में आम बात थी। वृंद उन दिनों मुगल सम्राट औरंगज़ेब के यहाँ दरबारी कवि थे। रीतिकाल का उस समय यद्यपि श्रृंगारिक एवं आचार्यत्व प्रदर्शन का रहा, तथापि वृंद एक ऐसे कवि थे जिन्होंने काव्य के बंधी बंधाई परिपाटी को छोड़कर भक्ति, नीति, धर्म, प्रेम आदि प्रवृत्तियों को अपने साहित्य में प्रमुख स्थान दिया। वृंद ने अपने ही विस्तृत जीवन अनुभव से गुजरकर सरल एवं सुंदर सूक्तियों के माध्यम से लोक ज्ञान की वृद्धि की, क्योंकि लगातार युद्धों से गुजरते हुए भारत की जनता में नीति, धर्म, भक्ति, नैतिकता, मनुष्यता आदि मूल्यों का तीव्र गति से शरण हो रहा था। ऐसे समय में वृंद ने लोक नीति, अर्थनीति आदि को अपनी रचना का विषय बनाया और अपने कवित्व विवेक को बचाए रखा। वृंद की सबसे प्रसिद्ध रचनाओं में से एक वृंद सतसई है, जिसमें 700 दोहे हैं। सतसई का अर्थ ही 700 है। अपने दोहों के माध्यम से उन्होंने लोगों को सच्चाई के मार्ग पर चलना सिखाया और साथ ही लोगों को मिलजुल कर रहने का तरीका सिखाया कि मनुष्य को किस तरह अपना जीवन सुखमय बनाना चाहिए और मनुष्य अपनी ज़िंदगी खुशपूर्वक कैसे व्यतीत कर सकता है। तो चलिए आस्वादन करते हैं उनका एक नीतिपरक दोहा। अपनी पहुँच विचारी के करतब करिए दौर, तेते पाँव पसारिए जेती लांबी सौर।
मनुष्य सहज लालच, लोभ आदि पर टिप्पणी करते हुए कवि वृंद समझाते हैं कि मानव को अपनी सीमाओं को पहचान कर ही सुख सुविधाओं का विस्तार करना चाहिए। हमारी आमदनी जितनी हो उस सीमा में बंध कर ही खर्च करना चाहिए। तेते पाँव पसारिए जेती लांबी सौर, जितनी लंबी कंबल हो उतना ही पाँव पसारना चाहिए। अपनी पहुँच विचारी के, अपनी पहुँच कितनी है, मतलब कि आपकी जो लिमिटेशन है या फिर आपकी जो क्षमता है वो कितनी है, ये विचार कर ही करतब करिए दौड़, दौड़ दौड़ के करतब करते हैं। इससे पहले तनिक ये विचारना है मानव को कि तुम्हारी पहुँच कहाँ तक है। One should be aware of one's limitations. मित्रों के या फिर पड़ोसियों के सुख सुविधाओं पर नज़र डालकर अपनी सुख सुविधाओं को बढ़ाने से पहले अपनी आमदनी पर तनिक नज़र डालना चाहिए। नहीं तो क्या होता है, नतीजा क्या होगा, कर्ज से लद जाओगे और जितनी सुख सुविधाओं की पहुँच है उसका भी आस्वादन नहीं कर पाओगे। खास करके आज किश्तों में, इंस्टॉलमेंट्स में कुछ भी चीज़ मिल जाता है और सबके मन में प्रलोभन बन जाता है और वे अपनी आमदनी से ज़्यादा बटोरने में लग जाते हैं। तो दोहा हम सबको चेतावनी सी देती है कि अपनी पहुँच विचारी के करतब करिए दौर, तेते पाँव पसारिए जेती लांबी सौर। अर्थात व्यक्ति को अपनी क्षमता का आकलन करने के बाद ही अपना लक्ष्य निश्चित करना चाहिए। अपनी क्षमता का सही आकलन किए बिना लक्ष्य पाने की लालसा करना चादर से बाहर पैर पसारने जैसा है।